हाई गाईज वालकूम बैक आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है गाईज आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आईफोन के टॉप फाइफ मोस्ट यूसफुल एंड इंपोर्टेंट हिडन फीचर्स ट्रिक्स एंड टिप्स के बारे में जिनके बा के साथ करेंगे आईफोन के लॉक स्कृइन की ऊप्र हम व्ल को कैसे नेबल कर सकते हैं इसके लिए आपको सबसcheं की आप लिगेशन में जंप करना है इसको ऑपन करेंगे घो a particular city को आपने add करना है तो हो कैसी यहां पर आपको प्लस की उपर टैप करना है वर्ल्ड क्लॉग के सritis में आपने आ जाना है प्लश की उपर टैप करोगे तो आपको एक पर्टिकुलर city को आपने यहां पर itu करना है यहां पर मैं सर्च करूंगा Cupertino जो की सिटी है USC की जहाँ पर Apple के headquarters हैं तो मैंने इस city को इसका time zone मैंने add करना है lock screen के उपर तो मैंने इसको सर्च किया और यहाँ पर आपको simply lock screen के उपर आना है और यहाँ पर long tap करना है customize के उपर tap करना है lock screen इनको आपने select करना है अब आपको widget के उपर tap करना है और यहाँ पर आपको time zone आपको देखने को मिलेगा clock की application में जो कि आपको दूसरी country का time zone आपने select किया था अपनी clock की application में अब आपको यहाँ पर उस city को add कर देना है तो इस तरह से आप अपने आइफोन के lock screen के उपर से किसी भी country का time zone add कर सकते हो as a dual clock तो आप देख सकते हो यह है अपने इंडिया का time zone और यह है Cooper Tiro City जो की USA की city है उसका time zone आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा आइफोन की lock screen के उपर से इस तरह से आप dual clock को enable कर सकते हो अपने आइफोन के lock screen के उपर से तो guys second number के उपर हम बात करेंगे आइफोन में हम HDR wallpapers को कैसे create कर सकते हैं खुद से अगर आप अपने camera को यूज़ करके कोई features को create करते हो shoot करते हो और आपके पास कुछ एक ऐसी photos हैं जिनके साथ आप चाते हो कि मैं इसका wallpaper create करना चाहता हूं वो भी high quality में तो वो हम कैसे कर सकते हैं सबसे पहले आपके सामने एक photo है यह है मेरे पास एक photo जिसका मैंने wallpaper create करना है वो भी high resolution में तो इसके उपर आपने tap करना है edit के उपर tap करेंगे और यहां पर आपको three dots के option देखने को मिलेगे crop के उपर आपने tap करना है तो यहां पर आपको इस first one option के उपर आपने tap करना है जो है pen के साथ वाली first number की option इसके उपर आपने tap कर देना है तो यहाँ पर आपको बहुत सी options देखने को मिलेंगी सबसे पहली है original और second one है free from और यहाँ पर आपको square का option भी देखने को मिलेगा और यहाँ पर fourth number की उपर आपको wallpaper का option देखने को मिल जाएगा तो जैसे ही wallpaper की उपर tap करोगे अब आप इस photo को as a wallpaper भी use कर सकते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह wallpaper का shape यहाँ पर ready हो चुका है वो भी high quality में अब आपको इसे done की उपर tap कर देना है और इसको save कर देना है तो यहाँ पर इसको share की उपर tap करेंगे और यहाँ पर इसे use as a wallpaper आप set कर सकते हो बिल्कुल exact size जो आपने वहाँ पर create किया था वो ही size आपको यहाँ पर देखनी को मिलेगा आपके iPhone पर तो यहाँ पर आपको done की उपर tap कर देना है set as wallpaper pair तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह wallpaper completely ready हो चुका है बहुत ही बड़ी हाँ quality में आपको देखने को मिलेगा तो guys यहाँ पर third number की उपर हम बात करेंगे कई बार क्या होता है कि अपने iPhone में call आती है और हम उसे उठा लेते हैं और गलती से आपका हाथ यहाँ पर lock button की उपर पढ़ जाता है जिसके साथ अपनी call जो है वो disconnect हो जाती है cut हो जाती है इसको आपने prevent कैसे करना है इसको करने के लिए आपको settings की app में jump करना है तो यहाँ पर आपको accessibility के उपर tap करना है touch के section पर जाएंगे और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा prevent lock to end call तो इसको आपने on कर देना है अब आपके iPhone में जितने भी calls आएंगे उसको आप यहाँ से simply lock कर सकते हो और आपके call कभी भी नहीं end होगे कभी नहीं कटेगी तो इसके साथ आप prevent कर सकते हो lock button को जिसके साथ आपके call end हो जाती थी आपके iPhones में फूर्थ नमपर के उपर हम बात करेंगे iPhone के एक नए iCloud feature के बारे में अगर आप सभी यूज करते हो iPhone उसमें आपने Apple ID को sign in कर रखा है तो आपको इस feature के बारे में जरूर पता हो नजे कई बार क्या होता है कि आपका iPhone आप से misplace हो जाता है by chance तो अगर उस case में आपका data save हो रखा है आपके iCloud ID में तो आपको आपका data वापस चाहिए तो वो हम कैसे ले सकते हैं इसके लिए आपको अपनी ID की उपर टाप करना है तो यहाँ पर आपको iCloud की उपर टाप करना है तो guyz यहाँ फर आपको iCloud की उपर वेबसाइट ओपन हो जाएगी iCloud की तो यहाँ पर आपको स्क्रोल अप करना है तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा sign in to iCloud.com तो इसके उपर आपने टाफ करना है तो इस वेबसाइट में आप sign in कर सकते हो अपनी iCloud की ID को जिसके साथ आप अपना सारा का सारा डेटा यहां से recover कर सकते हो अपने किसी भी Android फोन में या किसी भी iPhone में कुछ इस तरह से बहुत ही helpful है यह iCloud की जो वेबसाइट है जिसके साथ आप अपनी iCloud ID को sign in करके कोई भी डेटा को recover कर सकते हो free में अब हम बात करेंगे iPhone में हम announce call के feature को कैसे enable कर सकते हैं जब भी call आपके iPhone में आएगी आपके iPhone की Siri आपको call का name जो है वो announce करके बताएगी तो उसको कैसे enable करते हैं settings की app को open करेंगे bottom पर आपको एक application को search करना है जिसका नाम है phone तो यह है अपनी phone की application आपको देखने को मिलेगा announce calls तो इसके उपर आपने टैप करना है जैसे यहाँ पर टैप करोगे आपको यहाँ पर इसे आप अनाउंस कर सकते हैं किसी की call को I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में so guys thanks a watching